दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर और लेकर आ गया हूँ आपके लिए ऑप्शन की जो है ये सीरीज़ है। आज पूरा ऑप्शन सीख लेंगे हम इस वीडियो के अंदर में बहुत ही ईजी तरीके से। सपोज ये आपका अकाउंट है, ये आपका ब्रोकर अकाउंट है zerodha, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सपोज आपको ऑप्शन करना है, तो ऑप्शन हम किसमें कर सकते थे, निफ्टी और बैंक निफ्टी में। अभी निफ्टी का भाव जो है सत्रह हज़ार कितना चल रहा है, दो सौ के आसपास, सत्रह हज़ार सौ के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सत्रह हज़ार सौ की एक कॉल लगा देंगे, कब की, जो आने वाला थर्सडे है, ठीक है। हमेशा आने वाले थर्सडे की कॉल से खेलोगे तो ज़्यादा बेटर है। उससे आगे अगर आप कॉल लेते हो, जैसे देखो अगर आगे ही कॉल लोगे तो 10 फरवरी भी की भी हमारे पास में यहाँ पर देखिए आप कॉल दिख रखी है। अब देखिए यहाँ पर सीई है और पी है, लेकिन दोनों एक ही डेट की है। मतलब अगर आप कॉल लेते हैं तो इसका मतलब आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि market ऊपर जाएगा। अगर आप ये वाली कॉल लेते हैं तो आप प्रेडिक्ट करते हैं कि market नीचे जाएगा। तो ये वाली कॉल जो है सीई की, वो market ऊपर बढ़ने पर ही बढ़ेगी, ठीक है, और पीई की कॉल market नीचे गिरने पर ही बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन रिवर्स कब होगा, लेकिन जब आपने सीई की कॉल ली और market नीचे जा रहा है तो सीई का जो प्रीमियम है, आपने जितने रेट में इसको खरीदा वो नीचे जाता जाएगा। सेम पीई की कॉल आपने market को प्रेडिक्ट किया कि market यार कल गिर जाएगा, लेकिन कल market बढ़ गया, ठीक है, तो पीई की कॉल क्या होगी, नीचे जाती जाएगी। क्यों? क्योंकि market की जो आपने प्रेडिक्शन की है वो क्या की है, कम की की है। तो कॉल आप कहीं तक की भी ले सकते हैं। देखिए आपके यहाँ पर कॉल देख रखी है तीन तारीख की सीईपी, फिर दस तारीख की, फिर सत्रह तारीख की, क्योंकि मार्च एंड होता है तो उसकी कोई डेट नहीं होती, तो ये मार्च एंड थर्सडे की जो है आपके कॉल एंड पुट दे रखा है। जितनी दूर की कॉल आप लेंगे ना उतनी दूर का जो है बेसिकली आपको प्रीमियम जो है वो ज़्यादा पे करना पड़ेगा। सपोज मैं आपके लिए चारों कॉल्स लगा लेता हूं ताकि आपको और ज़्यादा ईजी हो जाए। सपोज मैंने ये भी लगा लिया, ये भी, ये मैं सारी कॉल्स लगा लेता हूं आपके लिए ताकि आपको ईजी हो जाए। एक बार पहले ये समझने में कि आ, कितना ज़्यादा मतलब वो रहता है कि अगर आप सारी कॉल्स देते हो तो कितना ज़्यादा वो रहता है। शायद पचास स्क्रिप्ट मेरी हो गई है, मेरे को एक स्क्रिप्ट डिलीट करनी पड़ेगी यहाँ से, तो मैं कुछ भी डिलीट करता हूँ। सपोज मैं यहाँ से जी एस डब्ल्यू एनर्जी को डिलीट कर दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पर एक कॉल रह गई थी सत्रह हज़ार सौ की, कौन सी सी ई की कॉल। अब market क्या है, market यहीं पर है। अगर आप देखेंगे market को तो market सत्रह हज़ार सौ पर ही आपको दिख रहा है यहाँ पर, अगर आप देखेंगे, देखिए, ठीक है। तो हमने इसकी एट पार की कॉल की प्राइजेस चेक करने के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ केवल, ठीक है। सपोज अगर आप सत्रह सौ लेते और अगर आप कॉल लेते कब की, आप लेते तीन तारीख की कॉल यहाँ पर ये वाली, तो इसका प्राइस देखो आप कितना दिखा रहा है, टू फोर्टी थ्री का। ये कब की है, जब आप market को प्रेडिक्ट करेंगे कि market ऊपर जाएगा सत्रह हज़ार सौ से, सपोज वो सत्रह हज़ार दो सौ हो गया कल के मॉर्निंग में खुलने के बाद में, तो ये कॉल की प्रीमियम अपने आप बढ़ जाएगी, कहीं पर भी जा सकती है दो सौ सत्तर, दो सौ अस्सी, तीन सौ तक, ठीक है। लेकिन अगर आपने ये कॉल लिए और market नीचे गिर गया, सपोज सत्रह हज़ार तक चला गया, ये कितना भी चला गया, मतलब नीचे जाना चाहिए, नीचे आता जाएगा तो आपकी कॉल की प्राइजेस भी गिरती आएगी और ये दो सौ हो जाएगी, हो सकता है डेढ़ सौ रुपये की हो जाए कॉल, ठीक है।
अब यहाँ पर डेट से क्या दिक्कत है? तो डेट का मतलब है कि आपको इतनी तारीख से पहले पहले इस कॉल को सेटलमेंट करना है, मतलब इतनी तारीख से पहले पहले ही आपको सेटलमेंट करना है। अब देखो जितना टाइम हमारे पास में कम होता जाएगा ना, सपोज जैसे अब आने वाला जो टाइम है वो मंडे है, तो मंडे को जब ये मार्केट ओपन होगा ना तो इनकी प्रीमियम थोड़ी सी कम हो जाएगी। क्यों कम हो जाएगी? क्योंकि मार्केट में वहाँ पर जो है बेसिकली टाइम कम होता जा रहा है आपके टारगेट के लिए, ठीक है, तो प्रीमियम गिरती जाएगी। तो ये तो हो गया कॉल बाय करने का तरीका कि कॉल जब बाय कर रहे हैं। सपोज आप देखो इससे ऊपर की, इससे आगे की डेट की कॉल अगर आप देखोगे तो देखो तीन सौ रुपए के आसपास में होगी, उससे आगे की कॉल देखोगे तो ऑलमोस्ट चार सौ के आसपास होगी, और उससे भी आगे की कॉल मंथ की एंड कॉल देखोगे तो उससे भी ज़्यादा महँगी होगी। अब निफ्टी की कॉल होती है वो हमेशा पचास लॉट की होती है, अगर आप इसको बाय करेंगे तो देखो पचास लॉट होता है, ठीक है। पहले मैं निफ्टी को ले रहा हूं, उसके बाद बैंक निफ्टी को लूंगा, ठीक है। तो ये हो गई सत्रह हजार सौ की कॉल। तो ये आपको एग्जाम्पल के लिए बताया कि मैंने अगर सत्रह हज़ार सौ लेता तो आपकी कॉल जो है वो इतनी महँगी होती। सपोज अब मैं यहाँ पर लूंगा ऊपर नीचे की कॉल, गॉट इट। अब मैं सत्रह हज़ार सौ की कॉल ना लेके अब मैं यहाँ पर बाय करता हूँ। सपोज मेरे को बस यहाँ पर लिखना होता है, चाहूँ तो मैं इसमें निफ्टी लिख सकता हूँ, ठीक है, चाहूँ तो मैं यहाँ पर निफ्टी भी लिख सकता हूँ कि मैंने लिखा निफ्टी, ठीक है। अब निफ्टी का भी क्या होता है, निफ्टी का भी बैंक, निफ्टी का भी फ्यूचर्स होता है। अगर देखो सपोज मैं एक फरवरी का फ्यूचर लेता हूँ, मतलब फरवरी का फ्यूचर की लास्ट सेटलमेंट डेट क्या होगी, मंथ का लास्ट थर्सडे। ये एक एग्जांपल के लिए मैंने ले लिया, हालांकि मुझे यहाँ लेवल डालना पड़ेगा सत्रह हज़ार, सपोज मैं दो सौ का सीई डाल दूंगा, ठीक है, तीन तारीख का। मैं तीन का एक एग्जांपल ले रहा हूँ, अपने आप वो आगे के एग्जांपल आप समझ जाओगे क्योंकि प्रीमियम अपने आप बढ़ जाती है। तो मैं केवल एक को ले रहा हूँ। सपोज मैं तीन तारीख की कॉल ले रहा हूँ सत्रह हज़ार दो सौ सी की, ठीक है, और पी की कॉल, और एक कॉल ले रहा हूँ मैं नीचे की, सपोज सत्रह हज़ार की, सत्रह हज़ार सी की और सत्रह हज़ार ही पी की, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पे पांच कॉल्स हो गई। एक हो गई फ्यूचर की कॉल, जिसको आप मत देखो, जिसको फ्यूचर का मतलब क्या होता है कि एग्जैक्ट रेट पर होती है, जहां पर टारगेट चलता रहता है। पचास का लॉट है, अगर मेरे को ये कॉल बाय करनी है तो कम से कम मेरे को एक लाख रुपए पे करना पड़ेगा इस कॉल को बाय करने के लिए, समझ गए आप। कम से कम एक लाख रुपए की कॉल लूंगा तो जब जब जितने पॉइंट ये ऊपर जाता जाएगा ना, उतना उतना पॉइंट, हर पॉइंट पर मेरे को पचास पॉइंट का जो है फायदा होता जाएगा। सपोज अगर ये दस पॉइंट भी भाग गए ना ऊपर, तो मेरे को पचास पॉइंट के हिसाब से दस पॉइंट का मतलब कितना हो गया, पांच सौ रुपए का फायदा होता जाएगा, ठीक है। आप फ्यूचर को भूल जाओ, फ्यूचर एग्जैक्ट रेट पर होता है। अब आ जाओ यहां पर, सपोज मैंने, अब देखो मार्केट कहां पर है, सत्रह हजार सौ, ये मैंने बीच में लिख लिया। अब आ, आपने क्या किया, आपने इससे ऊपर की एक कोई कॉल ली है तो वो क्या होगी, सस्ती होगी, क्योंकि आपका जो कॉल का जो लेवल है ना वो यहां पर है, और आप प्रेडिक्ट क्या कर रहे हो कि वो यहां चला जाएगा, तो आपने, आपकी कॉल क्या होगी, आउट ऑफ द मनी हो गई अभी के लिए।
क्योंकि आपने इससे ऊपर के लेवल के लिए आप इसको बाय कर रहे हो। तो जो उस लेवल से नीचे की कॉल जो होगी वो आउट ऑफ़ द मनी हो गई। अगर ये कॉल यहाँ पर होगी, होती, सपोज़ जैसे अगर ये कॉल मैं यहाँ से लूँगा सत्रह हज़ार सीई की तो ये कॉल महँगी आ रही क्यों? क्योंकि ये इन द मनी कॉल है। ऑलरेडी टारगेट के अंदर है मेरे। गॉट इट ऑलरेडी टारगेट के मेरे अंदर है, इसलिए कॉल महँगी मिल रही है, मेरे टारगेट के बाहर है, इसलिए कितने की मिल रही है? एक सौ निन्यानवे की। और ये मेरे टारगेट के अंदर है, इसलिए कितने की मिल रही है? तीन सौ की। समझ रहे हो आप? पी को भी भूल जाना। अभी मैं कॉल की बात कर रहा हूँ। मार्केट को मैं अगर ऊपर प्रेडिक्ट कर रहा हूँ तो मुझे कॉल बाय करनी है, ठीक है? अब सपोज़ मैं मार्केट को यहाँ से सत्रह हज़ार सौ है और अगर मैं यहाँ से इसको प्रेडिक्ट करता हूँ कि मैं ये यहाँ से मार्केट गिरेगा। अगर मैं कॉल लेता हूँ सत्रह हज़ार दो सौ पीई की तो वो कॉल क्या है? मार्केट नीचे गिरने की है तो इसका मतलब क्या है कि वो मार्केट के ऑलरेडी अंदर गिर चुकी है मतलब इन द मनी है वो। क्या है वो? इन द मनी आपको देखने को मिल रही है। लेकिन अगर मैं प्रेडिक्ट करता हूँ सत्रह हज़ार पीई की कॉल तो वो क्या हो गया? आउट ऑफ़ द मनी हो गई, क्योंकि वो क्या है? सत्रह हज़ार सौ के लेवल पर है, इसका मतलब आउट ऑफ़ द यहाँ से मनी हो रखी है। तो इसलिए कॉल जो है सस्ती मिल रही है। तो जब भी इन द मनी होगा, इन द मनी का मतलब आपने ऑलरेडी उस टारगेट से ऊपर का लेवल को अचीव कर लिया है, ठीक है। और इन द मनी का मतलब क्या होगा, sorry out of the money का मतलब क्या होगा कि आपने जो लेवल चूज़ किया उससे वो जो टारगेट है ऑलरेडी पहले का वो बाहर है, उसको उसके अंदर में आना पड़ेगा, तब वो उसकी प्रीमियम बढ़ेगी। तो आप इन द मनी और आउट ऑफ़ द मनी को इतना फोकस मत करिए। एकेडमिक जो कई लोग ज्यादा एकेडमिक समझना चाहते हैं, मैंने उनके लिए बताया। आपको सिर्फ सिंपल से इतना देखना है कि अगर एट पार पर अगर आप कोई कॉल लेते हैं, ठीक है, अगर सपोज ये लेवल है, अगर इससे ऊपर की कोई कॉल लेते जाएँगे वो सस्ती मिलेगी, क्योंकि मार्केट को आप प्रेडिक्ट करें ऊपर जाएगा। लेकिन आप और ऊपर आगे तक की कॉल बाय करेंगे, सेम लेवल के आगे तक की कॉल बाय करेंगे, तो क्या होगा, सेम टाइम पे, सेम टाइम पे मतलब तीन तारीख पे ही अगर आप और ज्यादा आगे बढ़ते जाएँगे, क्योंकि क्या होता जाएगा, आपका टारगेट दूर होता जाएगा। जरूरी थोड़ी ना मार्केट इतना भाग जाए, इसलिए वो कॉल सस्ती मिलेगी। लेकिन अगर आपने सत्रह हजार सौ पर है और अगर मैं इसकी कॉल को है सत्रह हजार पर ट्राई करता, सपोज अब देखो मैं एक एक कॉल बढ़ाऊँगा मैं सीई की, ठीक है, पी को अभी आप क्या करें यहाँ से भूल जाए, मैं सीई की कॉल बढ़ाऊँगा अभी। तो यहाँ पे सत्रह हजार दो सौ सीई की और एक सत्रह हजार सीई की, अब मैं एक सत्रह हजार तीन सौ डालूँगा और एक सोलह हजार नौ सौ डालूँगा, ठीक है। सपोज मैंने सत्रह हजार तीन सौ की कॉल डाली एक सेम थर्ड फरवरी की, और सोलह हजार नौ सौ की कॉल डाली कितने की, सेम थर्ड फरवरी की। अब ये कॉल्स है सारी। अब आप देखोगे तो सत्रह हजार पर जो कॉल थी वो तीन सौ की है। अब यही कॉल अगर इसको मैं शिफ्ट कर लेता हूँ, थोड़ा सा शिफ्ट करने का तरीका होता है इस तरीके से, ठीक है। अगर अब आप देखेंगे तो अगर मेरा लेवल आ रहा है सत्रह हज़ार सौ का, अब ये कॉल दो सौ दो सौ की खरीदूँगा तो एक सौ निन्यानवे की है, तीन सौ की खरीदूँगा तो एक सौ साठ की है, और सस्ती होती है क्योंकि मेरा टारगेट आगे जा रहा है। अब यही कॉल जो है वो मैं सत्रह हज़ार की खरीदूँगा तो तीन सौ की है और सोलह हज़ार नौ सौ की खरीदूँगा तो और महँगी क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी मेरे टारगेट की क्या है, ऊपर चल रही है कॉल। और ये मैं जितना नीचे आता हूँ उतनी कॉल क्या होती जाएगी मेरे लिए, महँगी होती जाएगी। ये कॉल की बात हो रही है। अब इसका रिवर्स क्या होता है, पुट होता है। सेम पुट है, पुट के अंदर में भी अगर मैं यहाँ पर जैसे सत्रह, मैं इनको सबको हटा देता हूँ और पुट ले लेता हूँ, सत्रह हज़ार सौ के लेवल की सारी पुट ले लेता हूँ। तो सत्रह हज़ार एक तो सौ की वो थी, सत्रह हज़ार सौ की एक तो पीई लेता हूँ मैं, ठीक है। एक मैं ले लेता हूँ सत्रह हज़ार दो सौ की पीई, एक ले लेता हूँ मैं सत्रह हज़ार, सॉरी एक लेता हूँ मैं सत्रह हज़ार की पीई और एक ले लेता हूँ मैं सोलह नौ सौ की पीई, ठीक है। कॉल कैसे बाय करते हैं आपको आ गया, आपको बस कॉल लिखना है, इसकी रेट्स अपने आप आपको मार्केट देगा। अब मेरा लेवल कहाँ है, सत्रह हज़ार सौ पर है पीई पर, ठीक है। कहाँ पर, ये रहा। तो इसकी जो कॉल प्राइसिंग आ रही है, देखो इन चारों से समझो, मार्केट कहाँ है, मार्केट यहाँ पर है। अगर मार्केट को मैं प्रेडिक्ट करूँगा यहाँ से कि मार्केट कहाँ गिरे, नीचे की तरफ गिरे, ठीक है। तो नीचे की तरफ गिरने का मतलब क्या है, पी हमेशा क्या होता है, क्या डिनोट करता है कि मार्केट गिरेगा। लेकिन अगर मैं सत्रह हजार की कॉल खरीदूँगा तो मार्केट का लेवल तो ऊपर हो गया, इसको इसके अंदर आना होगा, मतलब इन द मनी होना होगा, तब जाके ये कॉल की प्रीमियम बढ़ेगी, ठीक है। ये ऑलरेडी इन द मनी है इस कॉल के हिसाब से। सत्रह हजार दो सौ के से के लेवल से आप चाह रहे हो कि मार्केट नीचे गिर जाए, लेकिन सत्रह हजार सौ के लेवल पे तो वो ऑलरेडी है, इसलिए ये कॉल क्या हो रही है, महँगी है। और ये उससे सत्रह हजार पी है, लेकिन कॉल की जो एक्चुअल रेंज है वो क्या है, सत्रह हजार सौ पर है और सत्रह हजार सत्रह हजार के लेवल से ऊपर है, इसलिए ये कॉल सस्ती है। सोलह हजार नौ सौ की और सस्ती है क्योंकि मार्केट को गिर, जब गिरेगा तभी इस लेवल को क्रॉस करेगा, लेकिन अगर मार्केट बढ़ता जाएगा तो वो यहाँ की कॉल को कम करता जाएगा और यहाँ की कॉल को ज़्यादा तेजी से कम करेगा, यहाँ की कॉल को कम तेजी से कम करता जाएगा। ये तो हो गया कॉल बाय करना और पुट बाय करना। अब एक होता है राइट ऑफ करना, जिसको राइट ऑफ करते हैं, कई बोलते हैं सेल ऑफ करना, कई बोलते हैं पुट को बेच दो, पुट को बेच दो, कॉल को बेच दो। तो देखिए ये पुट है, पी का मतलब पुट हो गया, ठीक है। सपोज सत्रह हजार सौ की पुट मैं बेचता हूं, बेचने का मतलब क्या हो गया, मैंने मार्केट में उसको बेच दिया है, मार्केट में उसको मैंने पहले से सेल ऑफ कर दिया है। तो सबसे पहले मैं सेल ऑफ करने का तरीका दिखा देता हूं आपको। मार्केट में सेल के ऊपर मैं क्लिक किया, सेल ऑफ किया, लेकिन मार्जिन कितना मांग रहा है मेरे से, एक लाख दो हजार दो सौ पैंतीस रुपए का zerodha के अंदर में। तो मेरे को इसको बेचने के लिए कितना अमाउंट चाहिए, कम से कम एक लाख दो हजार जितना अमाउंट मेरे को चाहिए चाहिए, ठीक है। सपोज मैं सत्रह हजार दो सौ की पी बेचता हूँ, तब मेरे को एक लाख सात हजार का अमाउंट चाहिए, और मैं उससे नीचे की कॉल बेचता हूँ तो सत्तानवे हज़ार। और दूर की कॉल बेचूँगा तो और सस्ती मिलती जाएगी। समझ गए आप? तो ये मेरे को प्रीमियम उतना देना पड़ेगा मार्जिन बुक करने के लिए, क्योंकि क्या पता मार्केट धड़म से हज़ार पॉइंट गिर जाए तो हज़ार पॉइंट गिर जाएगा तो आपके पास में तो इतनी पावर ही नहीं है ना उसको सेव करने के लिए। तो आप क्या करोगे? आपकी कॉल तो यहाँ से आपको, आप आप तो कॉल के हिसाब से, आप उसकी प्राइसिंग के हिसाब से आप तो साढ़े सात हज़ार, दस हज़ार की कॉल ले रहे हो, लेकिन जब आप सेल कर रहे हो मार्केट एकदम से हज़ार पॉइंट गिर गया तो आप क्या करोगे? तो आपके पास पैसे तो होने चाहिए ना, इसलिए मार्जिन बुक करता है ये। अब सिंपल चलते हैं। अब पुट को अगर सेल करते हैं, सपोज़ जैसे अगर आपने पुट को अगर आप जब भी बाय करते हैं तो आप क्या सोचते हैं कि मार्केट नीचे जाएगा तब इसकी प्रीमियम अपने आप से बढ़ेगी। ये पुट का नेचुरल नियम है। कॉल का नियम क्या होता है कि मार्केट ऊपर जाएगा तभी उसके प्रीमियम ऊपर बढ़ेगी। पुट के अंदर में मार्केट नीचे जाएगा तभी उसकी प्रीमियम बढ़ेगी। ठीक है, यहाँ से समझते जाओ। सपोज़ ये कॉल है, मार्केट ऊपर जाएगा तो ही प्रीमियम ऊपर बढ़ेगी। पुट के अंदर मार्केट नीचे जाएगा, या मार्केट लिख दिया और ये प्रीमियम लिख दिया मैंने। पुट के अंदर market CE PE, put के अंदर मार्केट नीचे जाएगा तो ही प्रीमियम बढ़ेगी। अब सपोज़ कॉल के लिए हम बेचते हैं कि कॉल को अपन ने सेल कर दिया, तो कॉल को सेल कर दिया, इसका मतलब क्या कर दिया अपन ने, उसका उल्टा कर दिया, ऑलरेडी पीई बाय हो गई वो। अगर कॉल को आप बेचोगे तो ऑलरेडी पीई बाय हो गई। तो जब कॉल को आप बेच रहे हो और अगर पीई आपने बाय किया, अगर मार्केट नीचे जाएगा तो ही इसका प्रीमियम अपने आप ऊपर बढ़ता जाएगा। अब ये उल्टा हो जाएगा क्योंकि आपने इसको सेल कर दिया। और पुट को अगर आप सेल कर रहे हो तो पुट के अंदर में जब प्रीमियम ऊपर जाएगा ना, तब इसका प्रीमियम वापस ऊपर बढ़ेगा। समझ गए आप? मतलब चौथे वाले के अंदर में यह है कि पुट को अगर आपने उल्टा कर दिया है यहाँ से, देखो ये एक वो जो चीज है जो कॉल को खरीदना और पुट को खरीदना है। जब आप बेचते हैं तो आप इसका उल्टा कर देते हैं, कॉल को आप सेल कर देते हैं या पुट को आप सेल कर देते हैं, तो उसके अंदर में उल्टा हो जाता है इस वाले का, रिवर्स का। तो ये आप तब करें जब आपके पास मार्जिन हो, तो इसको आप अभी के लिए भूल जाएँ। ये केवल एक जनरल नॉलेज के लिए बताया था। फिलहाल के लिए आप ये ध्यान रखें कि जब कॉल को बाय करते हैं मार्केट ऊपर जाएगा, प्रीमियम ऊपर जाएगा। पुट के अंदर मार्केट नीचे जाएगा तब प्रीमियम ऊपर जाएगा। लेकिन अगर उल्टा होगा कि मार्केट गिरेगा सी की कॉल के अकॉर्डिंग तो इसका प्रीमियम भी गिर जाएगा, और पुट के अकॉर्डिंग अगर मार्केट बढ़ेगा तो इसका प्रीमियम क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। जिसको समझ में नहीं आया वीडियो को दोबारा देखना, समझना। कमेंट बॉक्स इसलिए खोला हुआ है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, एक बार वीडियो को दोबारा ढंग से देखना, कुछ समझ में नहीं आता तो मुझे बताना, इसलिए मैंने आपको लेवल्स के हिसाब से समझाया है। थोड़ा वीडियो बड़ा हो रहा है, लेकिन वो इसलिए बड़ा हो रहा है क्योंकि मैं आपको समझाने में ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ, ठीक है।
तो सिंपल हो गया कि जितने आगे तक की कॉल को अगर आप लेते जाएँगे सेम डेट के लिए, उतनी कॉल क्या होती जाती है, सस्ती होती जाती है। लेकिन अगर मैं यही चीज़ टाइम के हिसाब से अगर टाइम भी चेंज करता रहता और कॉल की प्राइसिंग भी चेंज करता रहता तो वो थोड़ा सा कम उसके हिसाब से सस्ती होती, क्योंकि मैं टाइमिंग भी बढ़ा ले रहा हूँ। टाइमिंग में मेरे पास इतना ले रहा हूँ कि मेरे मेरा जो ये काम है वो क्या दस दिन में अचीव कर लेगा। अगर मेरे पास में बीस दिन होंगे तो मेरे पास में और टाइम है ना उस काम को पूरा करने के लिए, तो market के पास में इतना टाइम है कि वो अपने आप को ऊपर नीचे इतने दिनों में कर सकता है, पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। लेकिन अगर टाइम कम है तो पॉसिबिलिटी कम है market को ऊपर और नीचे जाने में, अगर आप दूर की कॉल लेते हैं तो। तो सिंपल है ऑप्शन का कि ऑप्शन को जब आप खरीदते हैं, ऑप्शन के अंदर में पचास वो होते हैं। आप सपोज आपको ऑप्शन खरीदना है, कई लोग बोलते हैं हमें स्टॉप लॉस लगाना नहीं आता। सिंपल सी बात है, यहाँ पर एसएल लिखा हुआ है। अगर मैं इसको बाय कर रहा हूँ दो सौ अठहत्तर के लेवल पर सपोज, ठीक है, 278 के लेवल पर बाय कर रहा हूँ और मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस का एक तो यहाँ पर कॉल दिया, सेट कर दिया मैंने स्टॉप लॉस। सपोज ये 10% नीचे गिरेगी ना, तो ये, ये मैंने इसको ऑन कर दिया। देखो यहाँ पर stop set stop loss on कर दिया। अगर ये 10% नीचे गिरेगी तो अपने आप सेल हो जानी चाहिए भाई। चलो आप बोल रहे हो हमें तो परसेंट परसेंट से नहीं पता, हमें तो सीधा हिसाब बताओ। आपने एसएल चूज किया फिर, ठीक है, एसएल चूज करने के बाद में यहाँ प्राइसिंग आ जाएगी। सपोज हम तो बोल रहे हैं भैया 270 से नीचे गिरे ना तो ये आप तो ट्रिगर कर जाना, और मैं इसको सेल कर देता हूँ। अभी market क्लोज है इसलिए बिकेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाने का तरीका मैं बता देता हूँ कि जब भी आप यहाँ पर यहाँ से स्टॉप लॉस सेट करते हैं तो परसेंटेज वाइज भी सेट कर सकते हो और रेट वाइज भी सेट कर सकते हैं। एसएल टाइप के अंदर में मिलेगा। ये मार्केट ऑर्डर होते हैं, ये लिमिट जो आप डिसाइड करते हैं यहाँ पर चेंज करके, अगर आपने इससे बाय करना चाहते हैं तो market जितने भी लेवल पर होगा अपने आप बाय हो जाएगा। लेकिन लिमिट के हिसाब से कि market को अच्छा जब इतने पे आए ना भैया 275 पर जब market वापस थोड़ा बहुत आ जाएगा ना तभी अपने आप बाय हो जानी चाहिए, उससे ऊपर में मैं नहीं खरीदूंगा, तब हम लिमिट लगाते हैं। एसएल हम तब लगाते हैं जब हम कोई कॉल को बाय कर लेते हैं। अब चलो इसके अंदर मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, कवर ऑर्डर। तो कवर ऑर्डर में क्या करोगे, जब कवर ऑर्डर में जाते हो तो यहाँ पर आपको बोलता है भैया क्या करना है प्रोडक्ट का, इंट्राडे एमआईएस है क्या है, तो इंट्राडे एमआईएस ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पर कवर ऑर्डर अगर आपने चूज कर लिया तो यहाँ पर स्टॉप लॉस प्राइस जो है आप साथ में बाय कर सकते हो। मतलब आपने क्या किया है, यहाँ मार्केट रेट पर इसको बाय कर रहे हैं। सपोज आपको मार्केट रेट पे नहीं लिमिट रेट पे बाय करना है, भैया 275 पर आ जाए ना तब तो ये बाय हो जाए, और 270 से गलती से नीचे चला जाए तो ये सेल हो जाए, तो ये मेरा कवर ऑर्डर लग गया। समझ गए? या तो आप ऐसे लगा सकते हो और लिमिट नहीं लगाना, market में जो रेट आ रही है अरे भैया मेरे को तो इसी रेट पे मिल जाए तो मैंने मार्केट चूज कर लिया, लेकिन गिरे जब 270 से नीचे गिरने वाला हो तो अपने आप सेल हो जाए, तो ये हो गया कवर ऑर्डर। और एक होता है एएमओ, एएमओ आपके काम नहीं आएगा क्योंकि एएमओ तो काम आता है स्क्रिप्ट बाय करने के लिए। एएमओ को समझा देता हूं मैं।
एएमओ जब भी आप बाय करते हैं, जैसे अभी मार्केट बंद है तो मेरी प्राइस एएमओ में लग सकती है। मतलब अगर मैं अभी मार्केट बंद है ना तो ये देखो ये बाय में चला जाएगा। सपोज़ मेरे को इंट्राडे मार्केट रेट पर ये बाय करना है, ये मैंने एएमओ लगा दिया, एएमओ लगाने के बाद जैसे मैं ये करूँगा तो ये मार्केट, अच्छा एएमओ इसको लिए बाय नहीं करेगा, लेकिन नॉर्मल शेयर के लिए जो है वो बाय हो जाएगा। एएमओ इसको बाय नहीं करने दे रहा, लेकिन एएमओ नॉर्मल शेयर के बाय हो जाएगा। तो आपको पता चल गया कि रेगुलर ऑर्डर कैसे लगता है, कवर कैसे लगता है, एएमओ कैसे लगता है, स्टॉप लॉस कैसे लगता है और निफ्टी को बाय कैसे करते हैं। सेम अगर आप चाहें तो बैंक निफ्टी के लिए भी यही चीज होती है। ये निफ्टी की चला गया। अब सपोज यहाँ पर आप चाहते हैं कि बैंक निफ्टी आ जाए, तो निफ्टी बैंक की प्राइसिंग क्या आ रही है भैया ऊपर सैंतीस हजार छह सौ सत्तर, कितनी? सैंतीस हजार छह सौ सत्तर। अगर हम इसका लेवल लेते हैं सैंतीस हजार छह सौ सत्तर ही लेते हैं एक तो सैंतीस हजार छह सौ सत्तर, ठीक है। बैंक निफ्टी सैंतीस हजार छह सौ, ठीक है, सत्तर नहीं डल सकता, या तो छह सौ डलेगा या पचास के मल्टीपल में चलती है। छह सौ सत्तर का मतलब या तो छह सौ पचास आप डाल सकते हो, ठीक है, लेकिन ये सौ के मल्टीपल में चलती है, तो या तो आप छह सौ डालो, ठीक है। तो एक छह सौ की कॉल ले ली मैंने, एक ले लेता हूँ मैं सात सौ की कॉल, सैंतीस सात सौ की कॉल ले लेता हूँ, और एक ले लेता हूँ मैं क्या, सैंतीस पाँच सौ की कॉल, ठीक है। तो एक तो मिड लेवल पर हो गया और एक ऊपर के लेवल पर हो गया और नीचे के लेवल पर हो गया। तो अब आप देखो जब मिड के लेवल पर है ना, सैंतीस हजार छह सौ के लेवल पर है, सैंतीस हजार छह सौ कितनी थी, सैंतीस हजार छह सौ सत्तर की जो मार्केट रेट है, ठीक है। तो इसको मैं ऊपर नीचे कर लेता हूँ यहाँ से, ये लो। मार्केट का है, मार्केट इन दोनों के बीच में रुका हुआ है। अगर इससे ऊपर की कॉल मैं ले रहा हूँ तो सस्ती है, लेकिन इससे जितने भी नीचे की कॉल लूंगा वो इन द मनी हो जाती है, इसलिए महंगी होती जाती है, ठीक है। सेम वही कॉल एंड पुट का कंसेप्ट है, किसी को नहीं समझ में आता कमेंट बॉक्स में कमेंट रखा हुआ है। बैंक निफ्टी की कॉल हमेशा 25 की होती है, लेकिन इसकी कॉल महंगी होती है, इसलिए इसका लॉट जो है वो 25 का होता है। अगर आपको ज़्यादा लॉट बाय करने होते हैं निफ्टी या बैंक निफ्टी में तो 25 के मल्टीपल में बाय कर सकते हो, तो 25 का 50 होगा, पच्चीस या पचहत्तर हो गया, या सौ हो सकता है, या हज़ार हो सकता है, ठीक है। वो जितना अलाउ करता है आपको उतना आप ले सकते हैं, लेकिन 25 के मल्टीपल में चलेगा। निफ्टी जो है वो 50 के मल्टीपल में चलेगी। तो अगर आप सब पूछते हैं कि मिनिमम कितना पैसा चाहिए बाय करने के लिए, तो भैया अगर मैं इसकी एक कॉल बाय करता हूँ, 25 से मल्टीप्लाई करता हूँ 700 को, तो यहाँ पर मेरा जो प्राइसिंग है वो आ रहा है मैक्सिमम सत्रह हज़ार तीन सौ छियानवे। मेरे पास इतना पैसा ही नहीं है, समझ रहे हो, मेरे पास इतना पैसा नहीं, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊंगा और कम पैसे वाली कॉल ले लूंगा, ठीक है। हो सकता है शायद मेरे पास दस हज़ार रुपये पड़े हैं, तो मैं क्या करूँगा, अड़तीस हज़ार सी ई डाल दूंगा और कम की कॉल लेने के लिए, ठीक है।
जैसे मैं अड़तीस हज़ार सी डालूँगा तो कॉल का प्राइस क्या आ गया? फाइव सेवेंटी थ्री, ठीक है। जैसे मैं बाय पे जाऊँगा तो कॉल भैया कितने की हो गई? वही कॉल तेरह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर की हो गई। जितना मैं आगे जाता जाऊँगा उतनी मेरी कॉल जो है चीप होती जाएगी, लेकिन उसका टारगेट अचीव होने का गोल भी कितना होता जाता है, दूर होता जाता है। तो ज़्यादा बेटर ये होता है बैंक निफ्टी के अंदर में तो क्या होता है, बैंक निफ्टी 400-500 पॉइंट ऊपर नीचे उछल जाती है, निफ्टी लेकिन स्लो चलता है। तो निफ्टी की कॉल रखते हैं हम थोड़ा पास में और बैंक निफ्टी की कॉल रख सकते हैं हम दूर में, ठीक है। तो अगर आप उससे कितना अमाउंट चाहिए होता है तो मैं आपको ये बोलूंगा कि अगर आप ऑप्शन करते हैं तो ऑप्शन के लिए कम से कम आपके पास में सेफर साइड के लिए बीस हज़ार रुपये आप लेकर चलो, ठीक है। ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए बीस हज़ार रुपये आपके पास होने चाहिए, क्या पता आप एक की जगह दो कॉल उठा लें, ठीक है। तो हमेशा बीस हज़ार रुपये मिनिमम आप रखो ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए, उससे आप ऑप्शन ट्रेडिंग इजीली कर सकते हो सेफर साइड के लिए। और जितना आप बैकअप में रखेंगे पैसा, सपोज बीस की जगह तीस हज़ार भी रख लेते हैं तो वो आपके पास बैकअप हो गया। कभी गलती से ऐसे तो एवरेज नहीं करते हैं जब तक market के अंदर में कॉन्फिडेंस नहीं होता, लेकिन जब हमें कॉन्फिडेंस होता है कि market में कि market वापस से बाउंस बैक मार सकता है या गिर सकता है, जो भी हमने कॉल या पुट खरीदी उसके अकॉर्डिंग, तो हम उसको एवरेज कर लेते हैं, मतलब एक और लॉट बाय कर लेते हैं ताकि उसका एवरेज आ जाए एंड then बाद में market थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जाए, जो भी कॉल के अकॉर्डिंग हमने उसको खरीदा है तो वो सेल करके और हम निकल सकें। तो ये हो गया ऑप्शन ट्रेडिंग का पूरा का पूरा कोर्स। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स चालू है, ठीक है।
और ये हमारा ग्रुप का नंबर है, आप चाहें तो इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर वन टू ज्वाइन, ठीक है। ये नंबर आप सेव कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये पर मंथ का फीस है, जहाँ पर आपको इसी टाइप की सारी नॉलेज आपको मिल जाती है, कंसल्टेंसी आपको मिल जाती है पूरे एक महीने के लिए, और ये आप एक दिन के अंदर पैसा जो है रिकवर कर सकते हैं। कभी भी market के अंदर नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग zerodha दोनों का लिंक दिया हुआ है। बेसिकली क्यों? क्योंकि दोनों के अंदर आपको अकाउंट खुलाना है। क्योंकि देखिए जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं ना तो आप बैंक्स के साथ में करते हैं तो आपको सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन देना होता है, जहाँ पर इन दोनों के अंदर आपको बीस रुपये पर ट्रांजेक्शन ही लगता है, ठीक है। zerodha के अंदर में लाइफ टाइम brokerage फ्री है, आपको brokerage नहीं देना होता, दो सौ रुपये बस साल का देना होता है। एंजल ब्रोकिंग के अंदर आपको दो सौ रुपये भी नहीं देना होता, अकाउंट ही फ्री है और आप में इसको तीन गुना मार्जिन मिल जाता है आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर में, ठीक है। एक महीने के लिए brokerage आपको फ्री मिलती है और एक महीने के लिए जो है आपको मार्जिन ब्लॉक भी फ्री मिलता है कि अगर आप किसी ऑप्शन के शेयर को अगर आप सेल करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए जो आपको ब्लॉक करने पड़ते हैं किसी भी शेयर को बेचने के लिए, वो एंजल ब्रोकिंग के अंदर में आपको फ्री मिलता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, अकाउंट भी फ्री और brokerage भी एक महीने के लिए फ्री। तो आप चाहें तो दोनों के अंदर अकाउंट खुला सकते हैं, नीचे दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। कभी आप किसी से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, कभी एंजल से, कभी zerodha से, एज पर योर कन्वीनियंस, ठीक है। लेकिन दोनों में क्या अंदर अकाउंट खुलाएंगे तो आपका brokerage जो है वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएगा, वो भी एक टाइप की जो है आपका प्रॉफिट ही है, सेविंग्स भी आपका एक तरह का प्रॉफिट ही है जो आपको दिखता नहीं है, इनविजिबल होता है, लेकिन आप पे करते रहते हैं उसको आपके अदर बैंक अकाउंट्स के साथ में, जिसके अंदर आपका डीमैट अकाउंट खुला हुआ है या फिर और अदर डीमैट्स अकाउंट्स के अंदर में। सो नीचे दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जाके आप दोनों का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोनों के अंदर आप अकाउंट खुला सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है आप मुझे आप डीएम कर सकते हैं इसी नंबर पे। So guys thank you so much.